और breaking news आपको बता दें, देहरादून विधायक दल की बैठक खत्म हो गई है। uttarakhand को आज मिल सकता है नया सीएम और नया सीएम मिल भी गया है। तीरथ सिंह रावत अब नए सीएम होंगे। शाम चार बजे हो सकता है शपथ ग्रहण। सोर्सेज के हवाले से एक खबर है, तीरथ सिंह रावत अब uttarakhand के अगले सीएम होंगे। आज शाम को चार बजे शपथ ग्रहण समारोह हो सकता है। bjp विधायक दल की बैठक में यह बड़ा फैसला लिया गया है। हालांकि कई नाम चल रहे थे, कहा यह जा रहा था कि अनिल बलूनी, धन सिंह रावत अगले सीएम हो सकते, लेकिन तीरथ सिंह रावत के नाम पर फाइनल मुहर लगी है। आपको बता दें, गढ़वाल से bjp सांसद है तीरथ सिंह रावत और दो हज़ार सन दो हज़ार में ये पहले शिक्षा मंत्री भी रहे हैं। साथ ही ये हिमाचल प्रदेश के चुनाव प्रभारी भी रह चुके हैं। bjp विधायक दल की बैठक में ये बड़ा फैसला लिया गया है, तीरथ सिंह रावत के नाम पर फाइनल मुहर लगी है। bjp विधायक दल की बैठक में यह बड़ा फैसला लिया गया है। आपको बता दें, तीरथ सिंह रावत bjp से दो हज़ार तेरह से दिसंबर दो हज़ार पंद्रह तक uttarakhand भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे थे और दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह तक चौबट्टा खाल से विधायक रह चुके हैं। इसके अलावा तीरथ सिंह रावत वर्तमान में भाजपा के राष्ट्रीय सचिव के साथ साथ गढ़वाल लोकसभा से सांसद भी हैं।
राज्य के आदरणीय रमन सिंह जी, हमारे प्रभारी, हमारे सह प्रभारी दुष्यंत जी देथा जी, प्रदेश के माननीय अध्यक्ष बसंत भगत जी, बंसीधर भगत जी, हमारे केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी, सभी हमारे हमारे महामंत्री संगठन अजय जी, सभी हमारे पदाधिकारीगण और आ, अभी काम चलाओ सरकार मंत्री तो सब हैं ही अभी, तो सारे आ, मेरे काम चलाओ मंत्री परिषद के सभी सदस्यगण, हमारे सांसदगण, हमारे सभी विधायकगण और पत्रकार मित्रों, मैं जो भारतीय जनता पार्टी की हमारी जैसी परंपरा है, हम एक अनुशासित पार्टी के कार्यकर्ता हैं। हम मंत्री हो सकते हैं, विधायक हो सकते हैं, पदाधिकारी हो सकते हैं, लेकिन बेसिकली हम सब लोग।
बिल्कुल सीधे चलते हैं देहरादून, जहां विधायक दल की बैठक चल रही थी और जहां पर फैसला हुआ है कि तीरथ सिंह रावत होंगे uttarakhand के नए मुख्यमंत्री। ब्रजेश हमसे जुड़े। ब्रजेश, तीरथ सिंह रावत ही क्यों क्यों उनको चुना गया, क्या फ्यूचर प्लानिंग थी? कास्ट इक्वेशन तो हमको समझ में आती है, गढ़वाल से लिया गया, लेकिन तीरथ सिंह रावत रेस में आगे कैसे निकले?
देखिए, अभी अभी ये खबर आई कि तीरथ सिंह रावत ही होंगे उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री। रेस में कैसे आगे निकले अभी ये थोड़ी देर में पता चल जाएगा, लेकिन एक चीज स्पष्ट है कि उनको भी विधानसभा का पूरा अनुभव है और वो भारतीय जनता पार्टी के उत्तराखंड के वो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं। संगठन पे और बाकी उसमें उनकी भी ठीक ठाक पकड़ है और ये इस वक्त पौड़ी गढ़वाल से भाजपा के सांसद है, तो यहाँ की लोकल राजनीति में भी उनकी अच्छी पकड़ है और अच्छी इमेज है। तो ऐसे चल रहे bjp का मानना है कि किसी ऐसे आदमी को बनाया जाए जो भाजपा को भाजपा को दो हज़ार बाईस के चुनाव में विजयी दिला सके, जो trivendra singh rawat के हटने के बाद जो एक फैक्शनलिज्म फ्लोर पे आई थी उसको न्यूट्रलाइज कर सके। वो भाजपा के अध्यक्ष रह चुके हैं उत्तराखंड के, तो उन्हें पार्टी के बारे में, संगठन के बारे में पूरी जानकारी है। वो सांसद भी हैं, तो जो उनका राजनीतिक कद है वो भी किसी से उन्नीस नहीं है और साथ ही साथ वो काफी समय से स्टेट पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स में भी है।
हम्म
कई नाम ब्रिजेश चल रहा था, धन सिंह रावत का नाम चल रहा था, अनिल बलूनी का नाम चल रहा था, रमेश पोखरियाल निशंक जो कि पहले भी मुख्यमंत्री थे उनका भी नाम चल रहा था। तो क्या लोकल लीडरशिप को तवज्जो दी गई है वहां पर देहरादून में?
देखिए, ये सारे लोग ही लोकल हैं, तो आ, सबसे बड़ी चीज ये है कि निशंक को लेकर निशंक के ऊपर करप्शन के कई चार्जेस रहे हैं और ऐसा माना जा रहा था कि यदि उनको बनाया गया तो फैक्शनलिज्म काफी फ्रंट पे आ जाएगी।
हम्म
धन सिंह रावत आ, अभी थोड़ी देर पहले तक एक आ, तगड़े उम्मीदवार के तौर पर देखे जा रहे थे। कल उन्हें हेलीकॉप्टर से देहरादून बुलाया गया और कोर ग्रुप की बैठक हुई। लेकिन रजत, मैं आपको बताना चाहूंगा, कल देर शाम से ही रमन सिंह और दुष्यंत गौतम लगातार इस मीटिंग को कर रहे थे, हर फैक्शन के विधायकों से मिल रहे थे, विधायकों का मूड गेज कर रहे थे और संभवतः उसके बाद ही वो इस स्थिति पहुंचे कि तीरथ सिंह रावत ही सबसे मजबूत कैंडिडेट होंगे और सबसे ज्यादा मुफीद होंगे bjp के लिए। और ऐसे यही निर्णय bjp के संसदीय bjp के विधायक दल की बैठक में लिया गया।
ब्रिजेश, कोई रिहैब प्लान bjp ने सोचा है trivendra singh rawat के लिए?
देखिए, अभी ये कह पाना बहुत जल्दी होगी क्योंकि अभी नए मुख्यमंत्री को चुनना, नए कैबिनेट को चुनना, कैबिनेट में कौन कौन मंत्री रहते हैं और कौन कौन मंत्री को बाहर का रास्ता दिखाया जाता है जिससे कि जो एंटी इनकम्बेंसी है वो ऑफसेट कर सकें दो हज़ार बाईस में।
हम्म
ये सारी चीजें सरकार पहले भाजपा नेतृत्व इस सारी चीजों को समझाएगा, उसके बाद ही देखा जाएगा कि trivendra singh rawat को किस तरह से रिहेबिलिटेट किया जाए कि वो भाजपा की जीत के राह के रोड़े न बन सके।
ब्रजेश, यहाँ पर एक और चीज साफ करने की कोशिश कीजिएगा, चूंकि trivendra singh rawat ने यह कहा कि मैं पार्टी का कार्यकर्ता हूं, पार्टी जो भी जिम्मेदारी देगी मैं बखूबी निभाऊंगा, लेकिन जो हमने दूसरे राज्यों में भी देखा कई ऐसे पूर्व सीएम रह चुके हैं जिन्हें केंद्र की राजनीति में आने का मौका दे दिया गया, तो क्या trivendra singh rawat आने वाले दिनों में केंद्र में हमें सक्रिय दिखाई दे सकते हैं?
देखिए, अभी कह पाना थोड़ा थोड़ी जल्दबाजी होगी, क्योंकि अभी trivendra singh rawat के रुख से भी यदि आप कल के प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखें तो वो इस बात पे काफी तल्ख नजर आए। उन्होंने एक इस इन एज मैनी वर्ड्स नहीं कहा, लेकिन उनकी उनकी झुझलाहट साफ दिखती थी जब पत्रकारों ने उनसे पूछा कि आप क्यों हटाए गए, तो उन्होंने कहा इसके लिए आपको दिल्ली जाके पूछना पड़ेगा।
हम्म
और जिस तरह से वो बोल रहे थे उससे साफ था कि वो इस सत्ता के फेरबदल से खुश नहीं है।
बिल्कुल।
अभी आज जब ये कैबिनेट की बैठक हो जाएगी, नए कैबिनेट का स्वरूप तय हो जाएगा, उसके बाद ही trivendra singh rawat की बहाली के बारे में आ, सोचा जाएगा।
हम्म
और तो मुझे लगता है अगले दो तीन दिन के अंदर ही ये क्लियर हो जाएगा कि trivendra singh rawat आ, किस भूमिका में रहेंगे, क्या वो सत्ता आ, वो स्टेट में रहते हैं या उनको एलिवेट करके केंद्र में ले आया जाए।
हम्म हम्म
ब्रजेश, एक चीज आपसे समझना चाहूंगा और मुझे लगता है कि जनता भी ये आ, समझना चाहती होगी जो दर्शक इंडिया न्यूज के जुड़े हैं। आप लंबे समय से bjp देख रहे हैं, bjp को समझते हैं, आर एस एस को समझते हैं। आखिर ऐसा क्या हुआ कि चार साल में एकदम से पिछले एक डेढ़ महीने से ये हवा चलने लगी कि trivendra singh rawat बहुत अनपॉपुलर हो गए हैं, इनके साथ हम चलेंगे तो चुनाव आगे चलकर हार जाएंगे। ये हवा आखिर चली कैसे trivendra singh rawat के खिलाफ?
देखिए रजत, मैं आपको एक चीज स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि यह हवा पिछले एक डेढ़ महीने से नहीं थी, यह हवा पिछले काफी समय से थी।
हम्म
जो कांग्रेस छोड़ के जो विधायक जिन्होंने भाजपा ज्वाइन किया था, उनको हमेशा इस बात की शिकायत रहती थी कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो I A S I P S lobby है, वो काफी हावी हो चुकी है, विधायकों के काम नहीं हो रहे, जिस तरह से लोगों का एक एक्सेस होना चाहिए उस तरह से लोगों का एक्सेस नहीं था, तो उनको लेकर काफी काफी नाराजगी थी।
हम्म
और जो जो uttarakhand के जो विधायक हैं वो वो गाहे बगाहे जाके केंद्रीय नेतृत्व को बताते रहे।
हम्म हाँ।
इसके अलावा भी जो इन्होंने गैस ऋण जो तीसरी कमिश्नरी को लागू करने का फैसला किया, उससे लोकल लेवल पर भी इनके खिलाफ काफी नाराजगी आई।
हम्म
फिर आखिर में भाजपा केंद्रीय नेतृत्व ने एक यहां पोल कराया जिसमें पाया गया कि trivendra singh rawat की यदि नेतृत्व में भाजपा दो हज़ार बाईस का चुनाव लड़ती है तो वो निश्चित तौर पर हारेगी।
हम्म
आपको मैं याद दिला दूं रजत की झारखंड में भी भाजपा के साथ ऐसा ही कुछ हुआ था कि ग्राउंड पर भाजपा को लेकर सिंपैथी थी, लेकिन चीफ मिनिस्टर को लेकर इतनी नाराजगी थी कि भाजपा को हार का मुख देखना पड़ा।
बिल्कुल।
तो भाजपा uttarakhand में झारखंड की पुनरावृत्ति नहीं करना चाहती थी, इसलिए यहां पर उन्होंने ये डिसीजन लिया।
हम्म
केंद्रीय पर्यवेक्षक बैठे गए, उन्होंने सबसे बात की, केंद्र को अपनी रिपोर्ट सौंपी और उसके बहत्तर घंटे उसके अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर उत्तर uttarakhand में तीरथ सिंह रावत अब अगले मुख्यमंत्री हैं।
हम्म बिल्कुल।
ब्रजेश, एक चीज की चर्चा और थी राजनीतिक गलियारों में कि हो सकता है bjp वेट करती, क्योंकि पांच राज्यों में चुनाव था, bjp कैंपेन बहुत अच्छा कर रही थी बंगाल में, असम में, आप एक एक बड़ा आप कह सकते हैं पांच साल का वो रहा है। तो एक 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 था कि कहीं अगर इस वक्त आप चेंज करते हैं तो आप बताएंगे कि हाँ भाई मुख्यमंत्री जो है वो इनकॉम्पिटेंट है, सरकार ठीक से काम नहीं कर रही है, लोग नाराज हैं, विधायक नाराज हैं। तो क्या आपको लगता है कि आज आज जो चेंज ऑफ गार्ड हो रहा है, कुर्सी पे एक नया आदमी बैठ रहा है, इसका कुछ इंपैक्ट पांच राज्यों में होगा? विपक्ष कहेगा कि साहब देखिए चार साल मुख्यमंत्री trivendra singh rawat थे, लेकिन इतनी एंटी इनकम्बेंसी की थी कि हटाना पड़ा, उनके विधायक, एडमिनिस्ट्रेशन कुछ चला ही नहीं उनसे। तो क्या आपको लगता है कि इसका कुछ रेफिकेशन होगा पांच राज्यों के चुनाव में?
देखिए, निश्चित तौर पे ये जब भी आप इस तरह का कोई भी मूव आप ये मूव मूव करते हैं तो निश्चित तौर पे आप जो विपक्षी पार्टी उसको आपके ऊपर हमला बोलने का मौका मिलता है। विपक्ष निश्चित तौर पे कहेगा कि कल तक आप trivendra singh rawat की शान में कसीदे पढ़ रहे थे, आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि वो एकदम से अनपॉपुलर हो गए, आपको इतने इस लेवल के अनपॉपुलर हो गए कि आपको उनको गद्दी से हटाना ही पड़ा। तो निश्चित तौर पर यह विपक्ष के हाथ में हथियार रहेगी और इनका बाकी राज्यों में भी विपक्षी पार्टियां इसका इस्तेमाल निश्चित तौर पर करेगी भाजपा को एम्बेरस करने के लिए।
जी हम्म
लेकिन ये एक फैक्टर होगा उन राज्यों के चुनाव में, मुझे ऐसा नहीं लगता। लेकिन हाँ, ये डेफिनेटली है कि भाजपा को एम्बेरस करने के लिए विपक्षी पार्टियों के हाथ में डेफिनेटली एक हथियार होगा।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल, विपक्ष को एक मुद्दा तो मिल ही गया। ब्रजेश, कल हमने trivendra singh rawat का बयान सुना जिसमें उन्होंने कहा मीडिया कर्मियों से कि आप कुछ भी खबर चलाते रहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये रूटीन मीटिंग थी, अटकलें लगाना बंद कर दीजिए। फिर उनका uttarakhand वापस जाना, इस्तीफा सौंप देना, तो क्या लोकल विधायकों के साथ साथ उनके ऊपर सेंट्रल की अगर हम बात करें तो केंद्र से भी उनके साथ प्रेशर पॉलिटिक्स की गई है कि नहीं आपको इस्तीफा देना ही पड़ेगा?
देखिए, जैसे ही दो पर्यवेक्षक केंद्र से भेजे गए थे, ये माना जा रहा था कि विपक्ष के की जो पार्टी में जो लोग उनकी कार्यशैली से नाराज हैं उनको एक बड़ा मौका था। उन लोगों ने केंद्रीय पर्यवेक्षकों से बात की, केंद्रीय पर्यवेक्षकों ने समस्त गुटों से बात की और जो नतीजे पे वो पहुंचे वो नतीजा ये था कि यदि trivendra singh rawat के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाता है दो हज़ार बाईस का, तो uttarakhand में bjp को जीतना जीतने में भारी मशक्कत का सामना, मेहनत का सामना करना पड़ेगा।
हम्म हम्म
और इसीलिए इस तरह से उन लोगों ने इसीलिए ये निर्णय लिया गया कि आगे चल के कि तुरंत वहां पर सत्ता परिवर्तन किया जाए। और क्योंकि उनका माना जा रहा था कि जो भी एंटी इनकम्बेंसी है वो भी इस सत्ता परिवर्तन से ब्लंट हो सकती है, कुछ मंत्रियों को बदला जाएगा, कुछ नए मंत्रियों को मौका दिया जाएगा, जिससे ये जो नाराजगी चल रही थी बाकी फैक्शन में उसको संतुष्ट किया जा सके। और इसी के चलते भाजपा ने यह मौका लिया। यदि एक खेमा ये भी माना मान रहा था कि मई में यह निर्णय लिया जाता तो बेहतर होता कि कहीं ऐसा ना हो कि विपक्ष को एक रैलिंग पॉइंट मिल जाए, लेकिन भाजपा नेतृत्व को का ये साफ को, को ये क्लैरिटी थी कि यदि ये निर्णय लेने में कोई देरी की गई तो जो uttarakhand की सिचुएशन है वो हाथ से निकल सकती है। इसीलिए उन्होंने फौरी तौर पर इस ये निर्णय लिया। उनका ये मानना है कि चार राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में इस इस बदलाव का कोई खास असर नहीं पड़ेगा।
ब्रजेश, एक चीज और, क्योंकि एक साल बचा हुआ है, अगले साल uttarakhand में चुनाव होने हैं, तीरथ सिंह रावत के लिए भी एक मुश्किल होगा कि एक साल में कैसे काम करें, कैसे डिलीवर करें, कैसे विधायक, सांसद, एडमिनिस्ट्रेशन सबका बुके बना के चलना होगा। एक टफ जॉब है तीरथ सिंह के लिए भी एक साल के अंदर परफॉर्म करना।
और ये तस्वीरें देखिए, आ, आ, ये आपको तस्वीरें दिखा दें, तीरथ सिंह रावत का स्वागत किया जा रहा है, चूंकि अब वो प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेने वाले और कहा यह जा रहा है कि आज शाम को चार बजे के करीब शपथ ग्रहण समारोह आयोजित किया जाएगा। और देखिए उनके साथ छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह भी दिखाई दे रहे हैं और उनका स्वागत करते हुए तमाम जो पार्टी के विधायक हैं, तमाम जो कार्यकर्ता हैं वो वहां पर मौजूद हैं। और कहीं ना कहीं आज मायूसी का दिन trivendra singh rawat के लिए है।
बिल्कुल, ये तस्वीरें बयां करती है कि कैसे चेंज ऑफ गार्ड हो रहा है। bjp ने समय रहते डिसीजन लिया, फास्ट डिसीजन लिया, इंटरनल पोल कराए, पता चला trivendra singh rawat पॉपुलर लीडर नहीं है, uttarakhand में दिक्कत हो सकती है। अगले चार दिन के अंदर पर्यवेक्षक भेजे जाते हैं, रमन सिंह जाते हैं, मुलाकात करते हैं, वापस आते हैं, रिपोर्ट देते हैं। trivendra singh rawat को दिल्ली बुलाया जाता है, अमित शाह मिलते हैं, नड्डा मिलते हैं, वापस जाते हैं, इस्तीफा देते हैं और चौबीस घंटे के अंदर चेहरा uttarakhand में bjp का बदल जाता है। अब तीरथ सिंह रावत होंगे uttarakhand के मुख्यमंत्री। सूत्र बता रहे हैं चार बजे उनकी शपथ भी हो सकती है।
बिल्कुल, आपको बता दें uttarakhand में पिछले तीन चार दिन से चले सियासी ड्रामे का आखिरकार आज अंत हुआ है और तीरथ सिंह रावत अब uttarakhand के अगले सीएम बनने वाले हैं।
तीर्थ की जगह मानी जाती है uttarakhand और अब तीरथ सिंह रावत वहां के मुख्यमंत्री होंगे। एक छोटा सा ब्रेक, आप देखते रहिए इंडिया न्यूज।